चलिए पॉलिटी में आज हम एक कदम और आगे बढ़ते हैं। संविधान की इस विकास यात्रा में हम Centre-State Relations के ऊपर डिस्कशन कर रहे थे और आज इस सीरीज़ का हमारा Centre-State Relations का अंतिम लेक्चर है। हमने आपको बहुत खूबसूरती से पढ़ाया कि सेंटर और स्टेट के बीच में कौन से एरियाज़ हैं जिन पे कन्फ्लिक्ट एग्जिस्ट करता है, और मैंने पिछले लेक्चर्स में भी बताया था कि अगर इन कन्फ्लिक्ट्स को हम बेहतरी से समझ लें तो हमें ये ऑटोमेटिकली ही समझ आ जाता है कि डिफरेंट कमीशंस और कमेटीज़ ने क्या रेजोल्यूशंस या क्या, अ, रिजॉल्व्स दिए होंगे कि जिनके तहत ये कन्फ्लिक्ट ख़त्म किए जा सकें। हम जब इसके बाद के लेक्चर में एंटर होंगे, वहाँ पर मैं जब हम Inter-State Relations पढ़ाएंगे, मैं आपको इंटर स्टेट काउंसिल के बारे में पढ़ाऊँगा, जिसमें मैं आपको रीसेंट अमेंडमेंट्स पढ़ाऊँगा जो गवर्नमेंट ने प्रपोज की है। हम आपको पढ़ाएंगे इंटर स्टेट वाटर डिस्प्यूट्स के बारे में, और मैं आपको क्लियर कर दूँ, जब आपने ये पढ़ा होगा वो टॉपिक टिल डेट अपडेट यानी कि कंटेम्प्रेरी अप्रोच, अप्रोच से बहुत ही बेहतरी से समझ आएंगे, और आप सिविल सर्विसेज लेवल के पॉलिटी के क्वेश्चंस जो कि बड़े अप्लाइड कैरेक्टर के होते हैं उन्हें सॉल्व कर पाएंगे। हम लास्ट टाइम आपको पढ़ा रहे थे सरकारिया कमीशन 1983 से 87 का उनका समय, उनके द्वारा दी गई रिकमेंडेशंस, उनमें से कुछ रिकमेंडेशंस अभी पेंडिंग थी, हम उनके तहत परस्यू करने जा रहे हैं और इसके बाद हम आपको पुंछी कमीशन की रिकमेंडेशंस पढ़ाएंगे। आपको मैं बता देना चाहता हूँ कि उन्हीं पुंछी कमीशन की रिकमेंडेशंस के बेसिस पर ही आज की डेट में सरकार के द्वारा 2019 में interstate river water dispute amendment bill present किया गया था, जो कि लोकसभा में पास हो गया था, लेकिन राज्यसभा से फिर भी इस बार गवर्नमेंट उसे टेबल करने में चूक गई। उसके तहत क्या-क्या पॉलिसीज़ हैं, कहाँ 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 पर सरकार पर दबाव बनाया जा रहा है, वो भी मैं आपको समझाऊंगा, लेकिन मैं आपको क्लियर कर रहा हूँ, बार-बार समझा रहा हूँ। वो तब समझ आएगा जब हमने इन रिकमेंडेशंस को अच्छे से पढ़ा होगा। बैकग्राउंड यहाँ से तैयार हो रही है, लेक्चर अगले में वो सारा नेक्स्ट चैप्टर की मर्यादा के तहत हम करेंगे। जो फर्दर रिकमेंडेशन थी उनमें ये रिकमेंडेशन है सरकारिया कमीशन के तहत सेंटर स्टेट के बीच में कि the net proceeds of the corporation tax may be made permissibly shareable with the state. Corporation tax एक बहुत बड़ी, इन देखिए डायरेक्ट टैक्सेस और इनडायरेक्ट टैक्सेस दो तरह के टैक्सेस होते हैं। इस डायरेक्ट टैक्सेस की अगर हम बात करें तो इसमें एक इंपॉर्टेंट टैक्स है इनकम टैक्स। इसी तरह से corporation tax is very important tax जो कॉरपोरेट्स से वसूला जाता है, यानी कि मेनली कॉरपोरेशन से वसूला जाता है। ये एक बहुत बड़ी हेडिंग होती है, इसमें रेवेन्यू कलेक्शन ऑलमोस्ट सबसे ज़्यादा रहता है कॉरपोरेशन टैक्स के तहत। तो ये कहा जा रहा था कि सेंटर स्टेट के बीच में स्टेट्स की फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस को और बढ़ाया जाए और स्टेट्स का शेयर रेवेन्यू में ज़्यादा बढ़ाया जाए। हालांकि सरकारिया कमीशन में आपको ये बता दूं कि अपने पहले के कमीशन जैसे कि एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स कमीशन 1966 और राजमन्नार कमेटी 1969, इनकी रिकमेंडेशन से ऑपोजिट है। ये नहीं बात करता है कि स्टेट किसी भी तरह के स्ट्रक्चरल सेटअप में कोई चेंजेस किए जाएं।
ये मानता है कि कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जिस तरह की ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चरल सेटअप दिया गया है वो एज it is continue होना चाहिए, इनफैक्ट उसे और स्ट्रेंथन करना चाहिए, लेकिन फंक्शनल और अप्रोच ऑपरेशनल अप्रोच हमें फेडरल बनानी है। तो ये फंक्शनल फेडरलिज्म की बात करता है, स्ट्रक्चरल फेडरलिज्म की बात नहीं करता है। मैंने आपको बताया ये स्ट्रॉन्ग सेंटर की बात करता है सरकारिया कमीशन, लेकिन सेंट्रलाइजेशन की टेंडेंसी को निगेट करता है, ये उसके खिलाफ जाता है। इसीलिए अगर आप यहाँ पर देखें तो ये ये नहीं कहता है कि रेजिडरी पावर स्टेट्स के पास जानी चाहिए, ये कहता है रेजिडरी पावर टैक्सेशन के मामले में सेंटर के पास ही रहनी चाहिए, लेकिन अदर मैटर्स में वो कॉन्करेंट लिस्ट में डाल देनी चाहिए। लेकिन हाँ, ये स्टेट्स के लेवल पर भी एक फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस हो उसकी बात करता है, इसलिए ये कहता है कि कॉर्पोरेट टैक्स की जो भी शेयरेबल लिमिट है वो परमिसिबली आपको एंटर कर देनी चाहिए कॉन्स्टिट्यूशन के तहत। यहाँ पर क्लियर है, the net proceeds of the corporation tax may be made permissibly shareable with the states. आई बात समझ में? वो परमिसिबली शेयरेबल कर दीजिए ताकि स्टेट्स डिपेंड ना कर जाएँ सेंटर के ऊपर कि अब कितना शेयर मिलेगा उनको कॉर्पोरेट टैक्स के तहत, क्योंकि कॉर्पोरेट टैक्स एक बड़ा मद है, एक बड़ी हेडिंग है जिसके तहत पैसा कलेक्ट होता है। अगर है the governor can not dismiss the council of minister so long as it commands a majority in the assembly. मैंने आपको उस दिन भी ये कंसेप्ट पढ़ाया था कि अक्सर ये चीज़ होती थी कि जो गवर्नर है वो इस पावर का मिसयूज़ कर लेते थे सेंट्रल गवर्नमेंट के कहने पर, यानी कि राष्ट्रपति के कहने पर, क्योंकि राष्ट्रपति काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एड एंड एडवाइस पे काम करेंगे। और हमने ये क्लियरली पढ़ा है पढ़ा है मेरे लेक्चर में सुना है कि जो जो मिनिस्टर्स हैं और जो चीफ मिनिस्टर हैं वो प्रेसिडेंट यानी कि सॉरी वो गवर्नर के ही प्लेजर पे हैं, यानी कि गवर्नर ही उन्हें अपॉइंट करते हैं, गवर्नर ही उन्हें डिसमिस करते हैं। लेकिन फिर इसका तो कोई यूज़ ही नहीं रह गया डेमोक्रेसी में, क्योंकि गवर्नर जो है वो जनता के द्वारा तो चुने नहीं गए हैं, वो तो राष्ट्रपति के द्वारा अपॉइंटेड हैं। ऐसे में अगर जनता के द्वारा चुना हुए नुमाइंदों को अपॉइंट ही गवर्नर करेंगे और उन्हें डिसमिस ही गवर्नर कर देंगे तो लोकतंत्र का मतलब क्या रहा, लोगों की तो इसमें कोई से ही नहीं है। तो फिर ऐसा नहीं होता, गवर्नर अपॉइंट करते हैं मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर को, गवर्नर ही डिसमिस करते हैं, लेकिन गवर्नर यहाँ पर बाउंड हैं कुछ रूल्स के साथ। वो बाउंडेशन ये है कि चीफ मिनिस्टर अपॉइंट होगा उस पार्टी का जिस पार्टी या जिस अलायंस के पास मेजॉरिटी है विधानसभा में, यानी कि लेजिस्लेचर में जिनकी मेजॉरिटी सीट्स हैं, उस पार्टी का यानी कि उन एमएलएस का जो दल है, विधायकों का जो दल है, विधायक दल, यानी कि सिंगल लार्जेस्ट पार्टी या सिंगल लार्जेस्ट अलायंस के जो विधायक हैं उनका जो दल है, उनका ग्रुप है, उन्होंने जो अपना लीडर चुना है विधायक दल का नेता, उसी को ही गवर्नर मुख्यमंत्री अपॉइंट करने के लिए बाउंड है। पहली बात, पहली तो ये शर्त लगती है, हर किसी को किसी को भी अपॉइंट कर दे ऐसा नहीं। और दूसरा, तब डिसमिस किया जा सकता है जब अगर वो जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर यानी कि जो मुख्यमंत्री है उसका कॉन्फिडेंस लूज हो गया है उस विधानसभा में, यानी कि उसकी पार्टी अब या उसका अलायंस अब मेजॉरिटी में नहीं रह गया विधानसभा में, तब गवर्नर उन्हें निकालेंगे। और उसमें भी ये होता है कि आप अपना विश्वास दोबारा से स्थापित करिए, यानी कि फ्लोर टेस्ट होगा, आप प्रूफ करिए कि अभी भी विधानसभा को आप पे कॉन्फिडेंस है, यानी कि अभी भी आपके पास मेजॉरिटी कैंडिडेट्स हैं।
लेकिन लंबे समय तक चलता क्या रहा, मिसयूज हुआ इस पावर का। मैंने आपको लास्ट डे भी ये मैकेनिज्म समझाया कि आप पहले गवर्नर क्या कर रहे हैं, इस एप्रीहेंशन के बेसिस पे कि अगर फ्लोर टेस्ट हो जाता है या किसी तरह से कॉन्फिडेंस मोशन आ जाता है तो ये जो मौजूदा सरकार यानी कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है, यानी कि मुख्यमंत्री और उनके मंत्री, ये नहीं अचीव कर पाएंगे मेजॉरिटी सीट, क्योंकि दिखने लग गया है कि शायद इनकी पार्टी अब माइनॉरिटी में आ गई है। बट ये टेस्ट तो फ्लोर पे ही होगा ना। गवर्नर को लाख दिख रहा है, मतलब खबरों के माध्यम से लाख दिख रहा है कि चले गए इनके, जैसे सौ सौ एम एल ए की सौ एम एल ए जीते तो फिर पार्टी मेजोरिटी में आई। ये साफ दिख रहा है कि उनके पचास एम एल ए बस में बैठ के जा रहे हैं और वो रोज वो चीख चीख के गवर्नर को बोल रहे हैं हमने छोड़ दी पार्टी, पार्टी छोड़ दी, इसकी सरकार गिरा दो। लेकिन मेरी एक बात सुनो, ये प्रूफ तो पटल पे ही होगा ना, ये प्रूफ तो फ्लोर पे ही होगा ना। सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट भी है कि ये कौन डिसाइड करेगा, ये तो फ्लोर पे डिसाइड होगा। तो जब फ्लोर, लेकिन पहले क्या होता था कि वो तो कह रहे हैं कि नहीं, वो हटा दिया, हटा के उसको कह रहे हैं फ्लोर पे डिसाइड कर, बता, प्रूव कर, तब तुझे रहने देंगे। लाइन बदल जानी चाहिए कि फ्लोर पे डिसाइड नहीं कर पाया तो तब तुझे हटा देंगे, लेकिन यहाँ पे लाइन क्या चल रही, फ्लोर पे डिसाइड प्रूफ कर तब तुझे रहने देंगे, फ्लोर पे प्रूफ कर तब रहने देंगे, नहीं तो हट गया। लेकिन लाइन कौन सी ज़्यादा मजबूत है, फ्लोर पे प्रूफ नहीं कर पाए तो हटा देंगे, तो ये लाइन होनी चाहिए। असल में संविधान में कहा भी यही गया था, लेकिन ये दूसरा ही चल रहा है, कहते हैं फ्लोर पे प्रूव करो तब तुम्हें बने रहने देंगे, वरना हटा दिया, तुम्हें हटा दिया। लेकिन लाइन क्या है कि फ्लोर पे प्रूव नहीं कर पाए तब हटा देंगे, तब तुम बने नहीं रह सकते। तो वो कह रहा है यही सिस्टम लागू कराओ, फ्लोर पे जब तक प्रूव नहीं होता तब बने नहीं रह सकते हैं। आई समझ। लेकिन ये क्या करते थे, गवर्नर हटा देते थे मुख्यमंत्री को, तो जिन एमएलए को खरीदना था उनको यही दिखा के खरीदा जाता था कि अभी पंद्रह मिनट में गवर्नर तुम्हारे मुख्यमंत्री को और मंत्रियों को बर्खास्त करने वाले हैं, बेटा तुम हमारे साथ ड्राइंग रूम में बैठे हो, हमारी पार्टी अभी सरकार बनाएगी, दस मिनट के अंदर ये भाई साहब को न्योता आने वाला है गवर्नर का, ये मुख्यमंत्री शपथ की ग्रहण लेने वाले हैं। वो कह रहा है रात के ग्यारह बज रहे हैं, दो बजे भी ले लेंगे रात के, तू चिंता मत कर, ये गवर्नर का ही प्रेजुडिस है तो वो ले लेंगे, अब तू टेंशन मत ले, ये उनका प्रेरोगेटिव है। तू बता तेरे को इधर आना है, ये वाला तेरे को मंत्रालय देना चाहते हैं, लेना चाहता है, आना चाहता है? वो कहेगा हाँ, अब जब सरकार ही इनकी बनने वाली है और ये मंत्रालय दे रहे हैं, ये प्रलोभन दे रहे हैं, तो इनके साथ ही तो वो एक मिनट में ही उधर से पार्टी छोड़ेंगे। अगर गवर्नर की ये पावर कितनी तगड़ी तगड़ी यूज हो रही है, ध्यान से सोचो।
Yes.
अगर गवर्नर राष्ट्र केंद्र सरकार के हाथ में ना हो या गवर्नर किसी के हाथ में ना हो, ध्यान से सोचो, और यहाँ पर जिनके कमरे में बैठ के जिस रूलिंग पार्टी के एमएलए को तोड़े जाने के प्रयास किए जा रहे हैं, जब उन्हें कॉन्स्टिट्यूशनली ये क्लियर होगा कि ऐसा कोई प्रोविजन ही नहीं है कि फ्लोर टेस्ट हुए बिना ही आप हटा देंगे हमारे मुख्यमंत्री को अभी, और आपका बंदा अभी मुख्यमंत्री बन जाएगा और आपकी अभी मंत्री शपथ ग्रहण हो जाएंगे, जबकि फ्लोर टेस्ट कुछ नहीं हुआ, तो फिर वो टूटेंगे भी नहीं।
Yes, sir.
और टूटेंगे भी नहीं क्योंकि उनको पता होगा कि वो आएगी पार्टी एग्जिस्टेंस में नहीं, वो पता नहीं, हमारी तो अभी एग्जिस्टेंस में है, हमारी तो सरकार है, हम और उल्टा इसको स्ट्रेंथन करें ताकि हमारा मुख्यमंत्री हिले ना।
देखो पूरा गेम ही बदल जाता है ना अगर गवर्नर की ये पावर। तो इसलिए गवर्नर वो जो यूज मिस यूज कर रहे हैं, सरकारिया कमीशन ने कहा नहीं, वो स्ट्रिक्ट कर दिया जाए कि governor can not dismiss the council of minister so long as it commands a majority in the assembly. कि जब तक उसके पास मेजॉरिटी है गवर्नर नहीं कर सकता है किसी भी तरह से काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को डिसमिस।
Yes sir.
Okay, जब उसके पास मेजॉरिटी नहीं रहेगी, जब फ्लोर टेस्ट हो जाएगा, तो फिर नेचुरल सा ही आउटकम ये है कि गवर्नर को अब उन्हें डिसमिस करना है।
करना
गवर्नर को उन्हें अब डिसमिस करना है कि आपके पास मेजॉरिटी नहीं है, अब आपकी सरकार नहीं है। समझ आई? ऐसा सरकारिया कमीशन कहता है। यानी कि उसने, सरकारिया कमीशन ने ऐसी कोई नई रिकमेंडेशन नहीं की, उसने उसने कॉन्स्टिट्यूशन को ट्रू सेंस में ही अप्लाई करने की बात की है कि ओरिजिनली कॉन्स्टिट्यूशन में जो सही सेंस में दिया गया था, कुछ बातें एक्सप्लिसिट थी, कुछ इम्प्लिसिट थी, यानी कि कुछ खुल के कह दी कॉन्स्टिट्यूशन ने, कुछ आपसे उम्मीद लगाई कि आप समझ के कर दोगे, तो उसने बस उनको क्लियरली कह दिया कि बस प्योर सेंस में कॉन्स्टिट्यूशन फॉलो करो। हर हर फंक्शनल एक्ट में फेडरलिज्म नजर आना चाहिए, स्ट्रक्चर फेडरलिज्म नहीं हो सकता। The governor's term of five year in a state should not disturbed. देखो उसने नहीं कहा गवर्नर की टर्म फिक्स करो, पहले वाले क्या कह रहे थे, फिक्स करो, उसने कहा कि टर्म फिक्स करो, उसने वही कहा जो जो बी आर अंबेडकर भी कहते थे।
Yes sir.
सो सरकारिया कमीशन एक लगभग लगभग वही कह के गए जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने संविधान बनाने के समय डिबेट्स में कहा। तो वो भी कह रहा है कि the governor's term of five year in a state should not disturb except for some extremely compelling reason. Simple, यही तो होना चाहिए।
Yes sir.
Governor president के ही प्लेजर तक नियुक्त रहेगा, गवर्नर प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंट किया जाएगा। कहाँ कहा गया है पूरे कॉन्स्टिट्यूशन में कि गवर्नर पपेट है प्रेसिडेंट का?
Yes sir.
कहाँ कहा गया है पूरे कॉन्स्टिट्यूशन में कि गवर्नर प्रोटीज है प्रेसिडेंट का? आप मुझे कहें सर नहीं कहा गया है, तो ये भी तो कहा नहीं गया है कि वो पपेट या प्रोटीज नहीं है। तो मैं कहता हूँ ये कहा गया है कैसे? अगर यही बात होती तो गवर्नर को एक स्ट्रॉन्ग कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिस बना के इंस्टॉल ना किया होता प्रेसिडेंट के बराबर के आर्टिकल्स लिख के।
Yes sir.
जितना का मेंशन प्रेसिडेंट का है कॉन्स्टिट्यूशन में, एग्जैक्ट वही आर्टिकल्स के तहत उतना ही मेंशन गवर्नर का भी है।
गवर्नर का भी है।
तो गवर्नर को अगर एक कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिस बनाया गया है और गवर्नर में वो पोजीशन दी गई है, जैसे कि नेशनल लेवल पे head of the state president है, तो स्टेट्स लेवल पे head of the state governor है, तो फिर ये तो प्रमाणित ही है कि गवर्नर कोई प्रोटीज नहीं किसी का।
Yes.
ये तो प्रमाणित है कि गवर्नर किसी का पपेट नहीं है।
Yes.
अब ये तो निर्भर करता है उस राष्ट्रपति के विवेक पे और उस राष्ट्रपति को सलाह मशवरा देने वाली उस विधान, उस काउंसिल ऑफ मिनिस्टर मंत्री परिषद के विवेक पर कि वो गवर्नर को सम्मान कितना देते हैं। तो गवर्नर का अपॉइंटमेंट और प्लेजर तक अपॉइंट रहना प्रेसिडेंट के, ये डिपेंड, ये इस बात को एक्सप्रेस करता है कि जो गवर्नमेंट सेंटर में है वो कमिटेड कितनी है या फिर वो वेस्टेड इंटरेस्ट से कितनी चलती है। जितना विवेक से काम करेगी, जितना धैर्य से काम करेगी, सही तरीके से काम करने वाले वो गवर्नर जो कि संविधान के प्रति समर्पित होगा उसे कभी हिलाएगी नहीं। लेकिन जितना ज़्यादा पॉलिटिकल यूजेस करना चाहेगी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर प्रोविजन का, तो फिर अपनी इच्छा अनुसार जब चाहे गवर्नर को वो आ, मलाइन करेगी, हटाएगी। तो गवर्नर की रिस्पेक्ट तो उस राज्य की सरकार पे निर्भर ही नहीं है, गवर्नर की रिस्पेक्ट तो निर्भर है केंद्र सरकार के गवर्नर के प्रति किए गए ट्रीटमेंट पे।
कि वो गवर्नर का सम्मान तो वो राज्य की सरकार तो बाद में करेगी, पहले ये देखा जाएगा कि केंद्र उसका सम्मान कितना कर रहा है, केंद्र उससे कैसी ड्यूटीज फुलफिल करने की एक्सपेक्टेशन कर रहा है, कि अगर वो कॉन्स्टिट्यूशनली चल रहा है वो गवर्नर तो क्या केंद्र उसको फिर निलंबित तो नहीं कर दे रहा। एक्सट्रीम कंपेलिंग सर्कमस्टांसेस क्या हैं कि गवर्नर ने अपनी ड्यूटीज़ को भुलाया। गवर्नर की ड्यूटी क्या है कि स्टेट गवर्नमेंट के साथ नेक्सस क्रिएट नहीं करना, कहीं देश में अलगाववाद भड़क रहा है उस राज्य सरकार के साथ मिलना जाना केंद्र को बताना जरूरी है। संवैधानिक प्रक्रिया के तहत राज्य चल रहा है कि नहीं चल रहा है इस बात को सुनिश्चित करना जरूरी है। जब ये सब अच्छे तरह से वो कर रहा है तो वो गवर्नर गवर्नर है, इनके खिलाफ जा रहा है तो गवर्नर गवर्नर नहीं है। लेकिन गलत रिपोर्टें बना बना करके स्टेट की पेश कर रहा है कि किसी तरह से प्रेसिडेंट को सब्सटेंस दे दिया जाए कि प्रेसिडेंट वहाँ पर आकर के किसी भी तरह से राष्ट्रपति शासन की घोषणा उद्घोषणा कर दे, तो ये तो एक तरह से ये भी कंपेलिंग ग्राउंड है कि गवर्नर को हटाया जाए। लेकिन ऐसा तो एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि गवर्नर ऐसे वाले ही मिले तो फेवरेट हैं। तो ये किसकी कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी का लैक है? सेंटर का, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का, प्रेसिडेंट की कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी का, मोरालिटी का लैक है ये। आई बात समझ में? इसको अपन को सुदृढ़ करना है। समस्या गवर्नर के ऑफिस में नहीं है, समस्या है सारी की सारी कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी। आज आप पूरी सिस्टम को पढ़ लेना, अपन कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी के लैक से सफर कर रहे हैं कि the people who are holding the offices they are not completely committed towards the constitution and its provisions. ये बात क्लियर हुई? इसलिए गवर्नर को क्या कह रहे हैं सरकारिया कमीशन, जो कॉन्स्टिट्यूशन में है, जो अंबेडकर ने भी कहा, जो सबने कहा कि जब तक एक्सट्रीम कंपेलिंग सर्कमस्टांसेस ना हो जाए हटाए ना, मतलब राजनीतिक कारणों से ना हटाएँ, जिस कारणों से हटाना चाहिए, जैसे कि उनको वहाँ बैठाया क्यों गया है कि वो ये इंश्योर करें कि हर स्टेट कॉन्स्टिट्यूशन में दिए हुए प्रोसीजर के अकॉर्डिंग चल रहा है। ठीक है, गवर्नर की यही ड्यूटी ना भाई। अगर वो स्टेट कॉन्स्टिट्यूशन में दिए प्रोविजन के अकॉर्डिंग नहीं चल रहा और गवर्नर फिर भी नहीं एक्ट कर रहा, हटा दो। लेकिन अगर वो स्टेट कॉन्स्टिट्यूशन में दिए प्रोसीजर के अकॉर्डिंग चल रहा है, लेकिन गवर्नर को ये आदेश है कि यहाँ पर अब हमको इस सरकार को बर्खास्त करके राष्ट्रपति शासन लगाना है, तो गवर्नर एडमिनिस्ट्रेटिव प्रक्रिया में कोई ना कोई अड़ंगे फंसा रहे हैं कि वहाँ का मुख्यमंत्री या वहाँ की चुनी हुई सरकार काम ही नहीं कर पा रही सही ढंग से, तो फिर तो माहौल बन ही जाएँगे एक लेवल पे टकराव के। और फिर एक पॉइंट पर आकर के गवर्नर ये कह देंगे कि मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी का फेलियर है, फिर राष्ट्रपति शासन वहाँ लग जाएगा, हटाना वैसे इन्हें तब भी चाहिए, अब ये भी तो गलत ही काम हो रहा है। तो एक तरह से जो गवर्नर का ट्रू कैरेक्टर माना गया है कॉन्स्टिट्यूशन में, वो उस ट्रू कैरेक्टर के अकॉर्डिंग चले तो कोई दिक्कत ही नहीं है, फिर तो फिर तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। तो यहाँ पर देखो यार, कॉन्स्टिट्यूशन बहुत सही लिखा, प्रोविजन उन्होंने जितने दे सकते थे दे दिए। एट the end देखिए, आपको बाइक देने वाला बाइक को फुली सेफ सिक्योर बना सकता है। आज आपको गाड़ियाँ मिल रही हैं, उनमें क्या नहीं है, उनमें बैग्स लगे हैं, बैलून्स, उनमें E B D, A B S, हर तरह के एंटी ब्रेकिंग सिस्टम सब कुछ लगा है।
सब कुछ है। आपको गाड़ी देने वाले लाख बार समझाते हैं और गवर्नमेंट लाइसेंस देने समय आपका ट्रायल भी लेती है। अब ये तो फिर फाइनली आपका कमिटमेंट है ना, आप उस गाड़ी में बैठ के स्पीड लिमिट्स की नोटिफिकेशंस को, रास्ते में लगे हुए होर्डिंग्स को, साइन बोर्ड्स को, हर चीज़ को समझ रहे कि नहीं। अब आपने गाड़ी 120 की रफ्तार पे मोड़ कटाई करके खेतों में उलट के गिर रहे हो, इसमें ना गाड़ी बनाने वाली कंपनी गलत थी, ना रूल रेगुलेशन बनाने वाले, ना लाइसेंस देने वाले, इसमें तो फिर फाइनल आप कमिटेड ही नहीं हो अब, तो फिर तो डीरेल होगी सारा प्रोसेस। तो कॉन्स्टिट्यूशन बनाने वाले, उसमें देने प्रोविजन देने वाले लोग वो ठीक थे, सब कुछ सही है। हम लैक कहाँ कर रहे हैं पता? कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी पे। अब आप कहेंगे सर फिर वो गाड़ी चलाने वाला ऐसा नहीं कर पाता, अगर फॉरेन की तरह या कैमराज होते, स्पीड, स्पीड लिमिट पे बड़े-बड़े चालान होते, सब कुछ, हाँ वो नहीं कर पाता अगर हम स्ट्रॉन्ग चेक रखते उस पर। तो यही होती है जनता। कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी का लैक इसलिए हो रहा है कि जनता भी संविधान को समझ नहीं रही, संविधान को पढ़ नहीं रही, उसकी आत्मा को अंडरस्टैंड नहीं किया। हमारे देश में नॉलेज डिसेमिनेशन ऑलमोस्ट ठप हो चुका है, एक सिंपल नेटिजन कल्चर चला दिया गया है जिसकी जो आइडियोलॉजी और थॉट है बस उसको थ्रस्ट कर दिया जा रहा है via computer, via online system to everyone. कोई भी एनालिसिस नहीं करना चाहता कि सही मायने में रैशनल, अ, लॉज कंसेप्ट्स दिए क्या गए हैं संविधान के तहत। ऐसे में जब लोगों को जागरूकता ही नहीं है तो उनके सामने जो भी आता है वो अचंभित हो जाते हैं, वो किसी एक वर्ग के प्रति चले जाते हैं, एक पर्सन की ओपिनियन के साथ चले जाते हैं, जब दूसरे पर्सन की ओपिनियन है तो फिर उसके साथ चले जाते हैं। ऐसे में एक रैशनल थिंकिंग डेवलप नहीं कर पा रहे, एक लॉजिकल थिंकिंग डेवलप नहीं कर पा रहे, तो ये ब्रेक्स का काम नहीं कर पा रहे, ये चेक का काम नहीं कर पा रहे, ये लॉ का रेगुलेशन का काम नहीं कर पा रहे। इसलिए जो लोग आज, अ, पावर कॉरिडोर्स में बैठे हैं वो रैम्पेंट यूज़ कर रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशन में दिए प्रोविजंस का अपने वेस्टेड इंटरेस्ट को फुलफिल करने के लिए, चाहे फिर वो राज्य की सरकार है, चाहे केंद्र की सरकार है, और चाहे फिर वो किसी यूनियन टेरिटरी का कोई लेफ्टिनेंट गवर्नर ही क्यों ना हो। मैंने तो हर किसी को शक्तियों का दुरुपयोग करते सीखा है, और कारण उसका एक बहुत प्रमुख ये निकल के आ रहा है कि पालना करानी थी आपको देश के नागरिकों को, नहीं करा पा रहे हैं तो इसमें एक दोष हमारा भी है। आप शिक्षित हो जाएं, आप पढ़े लिखे हो जाएं, आप हर चीज़ को समझ जाएं तो आपको बरगला बरगलाएगा कोई कैसे? मेरा सवाल आपसे। और जब आपको कोई बरगलाएगा नहीं तो फिर आपको हिलाएगा कोई कैसे? अगला बंदा तो खुद ही सीमाओं में एकदम सीमित हो जाएगा। आप लोग का एक चेक रहता है अच्छे से, तो जहाँ पर जिस स्कूल में आपके बच्चे पढ़ रहे हैं, टीचिंग स्टाफ और एवरीवन वो ज़्यादा रिस्पॉन्सिव हो जाते हैं ना बच्चों को लेके, ये आपका चेक ही है ना। जहाँ जैसे आप वहाँ पे चेक रखते हैं, देश की संस्थाएं, देश की सरकारों पर भी एक चेक चाहिए, बट बिना नॉलेज का पर्सन क्या चेक। अब आपको पार्लियामेंट्री प्रोसीजर्स का, आपको पॉलिटी का, आपको कॉन्स्टिट्यूशन का, आपको सिस्टम का ही नहीं कुछ नहीं पता, आप चेक क्या रखोगे उन पर? वो आपको जो बता देंगे आप वही मानोगे, तो आपको बरगलाया जा रहा है। कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी लैक हो, देखिए कॉन्स्टिट्यूशन मोरालिटी एक तरह की अकाउंटेबिलिटी है। अकाउंटेबिलिटी हमारी तब लैक होने लग जाती है जब हमें ये पता होता है कि जो हमारे पर्यवेक्षक हैं, यानी कि जो हमारे ऑब्जर्वर या सुपरवाइज़र हैं, जिनकी देखरेख में हमारा सारा काम चल रहा है, उनको हमारे इस कार्य क्षेत्र का ज्ञान ही नहीं है।
जब हमारे कार्यक्षेत्र का किसी को ज्ञान ही ना हो, अनुभव ही ना हो, तब हमारी अकाउंटेबिलिटी जीरो हो जाती है। हम उन्हें जो पट्टी पढ़ा दें बिल्कुल वैसी पट्टी पड़ जाती है। जैसे आपके माता पिता को बहुत नए तरह के स्मार्टफोन यूज़ नहीं आने आ, यूज़ करने आते, वो आपसे कुछ पूछते हैं, आप जो समझा देते हैं वो उसी को समझ लेते हैं ना। वो कहते हैं ना हमें ज़्यादा नहीं आता, पता नहीं। ऐसे में तो ये आप पर ओनस आता है ना कि आप कितने के जेन्युइन होकर समझाते हैं। आप तो उन्हें कोई भी पट्टी पढ़ा दो, कुछ भी कह दो। ऐसा ही देश की सरकारें एक स्तर पर करने लग जाती हैं जब देश के नागरिक उन प्रावधानों को, संविधान को, उनमें दिए हुए मूल तत्वों को लेकर के पूरी तरह से अनभिज्ञ रह जाएं, अब अनअवेयर रह जाएं, तब जा कर के उन अकाउंटेबिलिटीज़ का लैक आने लग जाता है। कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी का लैक इसी को कहते हैं। आप ये, आप ये कहेंगे ये कोई इमीडिएट सोल्यूशन नहीं है, इमीडिएट सोल्यूशन के नाम पर दो लॉ और बना लो, वो तो बनाए हुए हैं इतने लॉ, उनकी पालना करानी एक दिन आप ही को पड़ेगी। ये बात मेरी मान के चलना, आपको पढ़ना ही पड़ेगा, आपको नहीं सबको पढ़ना पड़ेगा, सबको देश समझना पड़ेगा, संविधान समझना पड़ेगा। नो कमीशन ऑफ इंक्वायरी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। No commission of inquiry should be set up, set up against a state minister unless a demand is made by the parliament. देखो कितना रैशनल पॉइंट दे दिया उन्होंने।
Yes sir.
पहले क्या कह रहे थे, पहले वाले कमीशन में क्या कहा गया कि होगी नहीं इंक्वायरी, लेकिन यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि नो कमीशन ऑफ इंक्वायरी।
होगी नहीं inquiry.
क्या हो रहा था, इंक्वायरी कमीशन कैबिनेट अपनी मर्जी से, यानी कि केंद्र सरकार अपनी मर्जी से ही गठित कर रही थी, चीफ मिनिस्टर्स को हरास कर रही थी, राज्यों के मंत्रियों को हरास करती थी जो बात नहीं मानते थे।
Yes sir.
अब क्या होगा, कमीशन ऑफ इंक्वायरी बनेगा पर डिमांड पार्लियामेंट की तरफ से आएगी, और पार्लियामेंट की तरफ से जब डिमांड आएगी तो सोचो प्रॉपर रेजोल्यूशन मोशन प्रेजेंट होगा, लोकसभा में होगा, राज्यसभा में होगा, और पार्लियामेंट का एक इनहेरिटेड पार्ट कौन है, राष्ट्रपति। राष्ट्रपति उसको सैंक्शन करेगा, और जब पार्लियामेंट के तहत ही आएगी तो पूरे मीडिया के तहत आएगी, सारा मीडिया की गैलरी है पार्लियामेंट के अंदर, वो वहाँ बैठते हैं, वो सारी चीज़ों की रिपोर्टिंग करेंगे, और फिर ये जुडिशरी के रिव्यू में आएगी, और फिर अल्टीमेटली फर्जी बात पे नहीं हो सकता, फिर ये, ये फर्जी इंक्वायरी नहीं हो पाएगी।
Yes sir.
फिर इंक्वायरी कमीशन तो तभी आएगा फिर अगर ये फुल प्रूफ और जेन्युइन है, जब grave, grave miscarriage of justice कहीं नजर आ रहा है, अगर ये दिख रहा है कि हाँ चीफ जस्ट, चीफ, चीफ मिनिस्टर ने अल्टीमेट इनजस्टिस या फिर over usage of the power किया है या मिसकैरेज ऑफ जस्टिस हुआ है इनके काल काल में, तब जाकर कोई इंक्वायरी कमीशन आएगा, वरना फर्जी काम नहीं होंगे। जैसे आपके सामने फार्म लॉज ये आए हैं पार्लियामेंट के माध्यम से, तो तो चर्चा का विषय भी बने, कैबिनेट में भी हुए। अगर ये बैकडोर से कैबिनेट के वाया ही निकल जाते, अ, स-, चर्चा का विषय बने, मीडिया में भी आए, हर जगह पर डिस्कशन हुए, ये बैकडोर से अगर निकल जाते कैबिनेट से होकर के, तो आप तक कहाँ आते, ये बिल बिल कहाँ से आता, ये एक्ट एक्ट कैसे चर्चा होता, इतने कॉम्प्रिहेंसिव डिबेट डिस्कशंस और ये पूरे के पूरे डॉक्यूमेंट्स कैसे छपते इसके, और फिर कोर्ट में प्रेजेंट कहाँ से होते।
Yes sir. Yes sir.
इसलिए पार्लियामेंट के वाया अगर डिमांड होती है तो इंक्वायरी कमीशन बनेगा। और फिर क्योंकि एक पॉइंट पे इंक्वायरी कमीशन की ज़रूरत भी है ना, राज्य का चीफ मिनिस्टर अगर बता भी रहा है गवर्नर की ये चीफ मिनिस्टर कॉन्स्टिट्यूशनल वे में नहीं चल रहा, तो लास्ट पोजीशन ये थोड़ी ना है कि वहाँ पे राष्ट्रपति शासन ही लगाना है। स्टेट तो सही चल रहा है, एडमिनिस्ट्रेशन तो सही है, चीफ मिनिस्टर और उसके काउंसिल के कुछ मिनिस्टर प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं, उनको सुधारा जा सकता है। पार्टी को कहा जा सकता है कि आप अपना नया कैंडिडेट खड़ा कर दीजिए, या उसी हाउस में से नई पार्टी को चीफ मिनिस्टर बना सकती है। दोबारा चुनाव क्यों कराने, पहला। राष्ट्रपति शासन क्यों लगाना, दूसरा। जब और मैकेनिज्म्स हैं तो एक पॉइंट पे इंक्वायरी तो करनी ही पड़ेगी सही गलत को जांचने के लिए, लेकिन इंक्वायरी बिल्कुल जेन्युइन, रीजनिंग बिल्कुल रैशनल और ऑथेंटिक, उसके लिए एक चेक चाहिए, वो पार्लियामेंट रोल प्ले करेगा, क्योंकि पार्लियामेंट में राज्यसभा में राज्य रिप्रेजेंट होते हैं और जिसकी सरकार होती है वो पार्टी की मेजोरिटी लोकसभा में तो होती है, लेकिन राज्यसभा में फंस भी जाता है पेच। आई बात समझ में?
Yes sir.
The surcharge on income tax should not be levied by the center except for a specific purpose and for a strictly limited period. ये देखो बहुत इंपॉर्टेंट और रैशनल पॉइंट, मैंने आपको पहले ही बताया था कि सरचार्ज बड़ा फे-, फेवरेट होता है केंद्र सरकार का।
Yes sir.
Tax राज्यों के हैं, जेब में राज्य की जान है, बदनामी भी राज्य की होनी है, क्योंकि जितना ज़्यादा वो टैक्स ज़्यादा होता जाएगा उस पर, क्योंकि आपने टैक्स पे सरचार्ज लगा रहे हो, उसका शेयर स्टेट्स को तो मिलना नहीं।
सरकार
स्टेट्स चिल्लाते रहते हैं कि टैक्स बढ़ाया नहीं, टैक्स बढ़ाते तो एक शेयर हमें भी आता, चलो कोई नहीं, लेकिन टैक्स तो बढ़ गया क्योंकि सरचार्ज लग गया, तो ग्राहक की जेब से ज़्यादा जा रहा है, वो चीखेगा केंद्र राज्य सरकार के खिलाफ, चीखेगा राज्य सरकार के खिलाफ। लोगों ने उस चीज़ का कंजम्पशन भी घटा दिया कि ये चीज़ महँगी हो गई, जैसे होटलों पर काऊ सेस लगा दिया था और बाकी चीज़ें, लोगों ने कहा ये तो महँगा हो गया, बिल बढ़ाने लगा, उन्होंने जाना घटा दिया, नुकसान तो राज्यों का होने लगा।
राज्य को हो रहा है।
तो राज्य कहते हैं ना तो शेयर देते, बदनामी उल्टी कराते, वो काम भी घटाते हो और मज़े खुद लूट जाते हो, जो सरचार्ज आता है ये क्या मतलब है। तो वहाँ पर सरकारिया कमीशन ने बैलेंस अप्रोच लिया कि केंद्र सरचार्ज तो लगा पाएगा, लेकिन इस बात का ख्याल रखे कि उसे ये कोशिश करनी है कि बहुत ही स्पेसिफिक पर्पस के लिए हो और लिमिटेड पीरियड हो, Strictly, Strictly किसी भी चीज़ का, जैसे स्वच्छ भारत अभियान सेस लगाया, कुछ समय होगा ना कब तक भारत स्वच्छ होगा, तब भारत तो अब जब तक धरती है भारत है, अस्वच्छता तो फैली रहनी है और स्वच्छता तो चलती ही जानी है, तो आजीवन जन्म से मृत्यु तक का ये क्रियाकलाप है।
Yes period of time. Yes sir. Yes.
अब आप हमेशा ही सारी उम्र के लिए ये सेस लगा लो या सरचार्ज, तो फिर इसका टैक्स ही बना लो नया, स्वच्छ भारत टैक्स बना के पार्लियामेंट में बजट के माध्यम से प्रपोज करा लो और उसको राज्यों में भी शेयर मिल जाएगा फिर।
Yes sir. Propose करो।
लेकिन अगर कोई सरचार्ज सेस लगाएगा, कोई समय सीमा को अवधि होगी। इसी तरह से काऊ है, गऊ रक्षक, गऊओं की ब्रीड नस्ल कुछ भी आपने वृद्ध करनी, उसका भी कोई समय होगा। कभी तो ऐसा समय आएगा कि जब गऊ रक्षा पे सेस रोक के गऊ रक्षकों को जो, जो, अ, गऊओं का वध कर रहे हैं, जो किसी भी तरह की क्रियाकलाप है, उसको जाके टैप करिए आप, तो काऊ सेस का भी एक मियाद होती है। इस तरह के सेस सरचार्ज का एक समय सीमा होनी चाहिए, तभी जा करके ये जेन्युइन रह पाएँगे, अदरवाइज ये आमदनी करने के बिना जवाबदारी वाले सोर्सेज बन के रह जाएँगे।
Okay, non accountable sources of income बन जाएंगे केंद्र सरकार के, राज्य इस पर डिप्राइव ही होता रहेगा। राज्य का टैक्स रखा जाएगा दस परसेंट, लेकिन सही मायने में ग्राहक कितना दे रहा है अठारह परसेंट, पता लग रहा है एक एक परसेंट कर करके सरचार्ज ही अकेला आठ परसेंट है, टैक्स तो सिर्फ दस परसेंट है, और उसमें अठारह परसेंट के ओवरऑल टोटल टैक्स में से दस परसेंट के टैक्स की सीमा के आधार पर राज्य को जा रहा है सिर्फ पाँच परसेंट, और केंद्र को पाँच परसेंट टैक्स वाला भी जा रहा है, आठ परसेंट सरचार्ज की मलाइयाँ भी मार रहे हैं।
तेरह percent.
ये तो नुकसान है फिर, इसकी कोई समय सीमा होनी चाहिए, कोई लिमिट होनी चाहिए। तो वो कह रहे हैं एक तो पर्पज़ बड़ा स्पेसिफिक हो और एक स्ट्रिक्टली लिमिटेड पीरियड हो।
Yes sir.
ये आपका क्या हो रहा है, ये आपका थॉट प्रोसेस मैच्योर हो रहा है कि जब आपको इंटरव्यू पैनल में या आंसर राइटिंग में या कभी भी प्रीलिम्स में भी कोई क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं कि that how to improve Centre-State Relations, you have to present such kind of recommendations. You, you are, आप आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं कि कंफ्लिक्टिंग एरियाज कौन से हैं और उनकी समस्याएं क्या हैं, उनके समाधान क्या हैं।
Areas कौन से हैं?
ये रिकमेंडेशंस, ये रिफॉर्म्स, ये कमीशंस पढ़ने का लाभ क्या आता है, एक सिविल सर्विसेज की तैयारी करने वाला कैंडिडेट मैच्योर होता है, उसे right path, right content, right application of the knowledge clear होती है। इसी से आपके आंसर्स वाइज हो जाते हैं और वाइज मैन, इसमें वुमेन भी इंक्लूडेड ही है, wise man will clear the exam. ठीक है, मैन का मतलब यहाँ पर वो जो पहले से ही आदि मानव जैसा कंसेप्ट है, कभी अब हमने सुना नहीं आदि, आदि, अ, महिला, आदि मानव में दोनों ही है ना, मैन वुमेन।
आदि
ठीक है, आदि महिला सुनी है वैसे, आदि मानव ही सुना है ना, मानव में दोनों आते हैं। ठीक है, पर आप लोगों ने इंग्लिश में जितनी वुमेन है मेरी क्लास में इस समय, इन्होंने इंग्लिश किताबों में बचपन में चिल्ला चिल्ला के रीडिंग की होती है ना, early man, early man, early man, तो या तो ये लोग लड़े, आंदोलन करें कि यहाँ पे लिखो अर्ली वुमेन, तो मुझे भी आदतें पड़ जाएंगी। तो इसलिए हमने इसको अपनी रैशनल थिंकिंग से ब्रॉड किया, वो ये कि मैन का मतलब ही वहाँ पर मानवता से है, जिसमें मर्द और औरत दोनों हैं। मर्द औरत को मेल फीमेल वर्ड से ज़्यादा रिलेट किया करो, मैन वर्ड को मानवता से लेकर के चला करो, और उसमें फिर दोनों आते हैं। ठीक है, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि वो फिर it will be good for the man. चले, the present division of functions between the finance commission and the planning commission is reasonable and should continue. Sarkaria commission ने कहा है कि फाइनेंस कमीशन और प्लानिंग कमीशन के बीच में मौजूदा शब्दों, सब्जेक्ट्स का जो कामों का विभाजन है वो बिल्कुल तर्कसंगत है और इसे कंटिन्यू होने देना चाहिए। लेकिन अब ध्यान से समझें, the present division of function, ये तो खास बात है, फंक्शन का बंटवारा बहुत अच्छा है फाइनेंस कमीशन और प्लानिंग कमीशन के बीच में। फाइनेंस कमीशन आर्टिकल 280 के तहत एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है जिसका काम यह है कि वे ये सुनिश्चित करे कि किस तरह से सेंटर स्टेट के बीच में टैक्सेस का बंटवारा अच्छा हो, टैक्सेस का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे space segment wise, scheme wise अच्छा हो, कैसे विकास के कार्यक्रम, मैंने आपको फाइनेंस कमीशन पढ़ाया, हमने कितने अच्छे से पढ़ा, कैसे शिक्षा पिछड़ रही है तो उसके क्षेत्र में पैसा जाए, कैसे जल सिंचाई पिछड़ रही है, कैसे वाटर पिछड़ रहा है, स्वच्छता पिछड़ रही है तो उसके क्षेत्र में पैसा जाए, सारी चीज़ों में फाइनेंस कमीशन ने हमने देखा रोल प्ले किया। ये हो गया फाइनेंस कमीशन का। अब आती है बात डेवलपमेंटल। प्लानिंग कमीशन क्यों बनाया था कि पूरे देश भर में रिसोर्सेज हैं, सारे देश के रिसोर्सेज, लेकिन देश को बढ़ना भी एक दिशा में आगे, देश को एक दिशा में आगे बढ़ना है।
Yes.
पहले अपन को मोटा मोटा देश के स्तर पर मोटा मोटा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना है। पहले बिग बिग इंफ्रास्ट्रक्चर, जैसे big big dams, big big power project. फिर अपन स्पेसिफिक नीड्स की तरफ आएंगे, जैसे बिग इंस्टीट्यूशंस पहले क्रिएट करने हैं, बिग स्कूल्स, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़, इस तरह के इंस्टीट्यूशन। फिर अपन ग्रास रूट लेवल तक फैलेंगे धीरे धीरे। इस तरह का पहले कॉमन इंफ्रास्ट्रक्चर आइडेंटिफाई किया गया। उसके लिए राज्यों से रिसोर्सेज मोबिलाइज होंगे और नेचुरली इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट वर्क भी राज्यों में ही होंगे, लेकिन केंद्र इसको एक यूनिफॉर्मिटी देने का काम करेगा। तो इसलिए फिर एक प्लानिंग कमीशन जैसी बॉडी चाहिए कि हर राज्य अपनी अपनी विपरीत दिशा में, तो एक हमारे यहाँ पर पुल इफेक्ट ना लग जाए कि सारे ऑपोजिट पुल कर रहे हैं और कंट्री किसी भी डायरेक्शन में नहीं जा रही। अपन सारे मिल करके एक, एक दिशा में विकास करने की कोशिश करें और अपने अपने क्षेत्र में भी हर कोई अपनी ज़रूरतों को देखते हुए भी विकास करे और एक दिशा में भी हम विकास करें। तो ये प्लानिंग कमीशन का पर्पस था। फंक्शन भी उसके यही थे कि उस इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम्स को देखना है कि कब फॉरेस्ट्री का विकास करना है, कब एग्रीकल्चर का विकास करना है, <coughs> कब इंडस्ट्री का विकास करना है, कब टर्शरी सेक्टर की तरफ, सर्विस सेक्टर की तरफ, ट्रांसपोर्ट, कम्युनिकेशन, इन क्षेत्रों के, क्योंकि अगर आप देखें तो ये सारे के सारे ट्रांस स्टेट हैं। कम्युनिकेशन का विकास एक, एक स्टेट में तो नहीं हो सकता यार।
Yes, sir.
अब पूरे भारत के पहले महानगरों को एम टी एन एल आपने सुना होगा, है ना?
Yes, sir.
तो पूरे भारत के महानगरों को तो लाइनें तो फिर पूरे राज्यों में डलेंगी। फिर रोड का इंफ्रास्ट्रक्चर है, उत्तर से दक्षिण, पूर्व से पश्चिम, तो रेलवे नेटवर्क, रोड नेटवर्क तो सारे पूरे देश में बनेगा। तो इस तरह से वो आइडेंटिफाइज किए एरियाज, फिर धीरे धीरे उनका विकास, फिर आगे बढ़े तो आपने प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना भी सुना नाइनटीन नाइन्टीज़ के अंत के दौर में, फिर ग्राम क्षेत्र तक भी हम पहुंचे ना।
Yes, sir. Yes, sir.
लेकिन आप देखें तो पहले अपन ने बड़ी, पहले जीटी रोड पे कितना फोकस रहता था, बचपन से जीटी रोड जीटी रोड पढ़ते थे, तो पहले मेन कनेक्टेड लिंक्स सिक्योर किए।
Yes, sir.
ये डिफेंस के लिए भी ज़रूरी होते हैं स्ट्रेटेजिकली, ये इंपॉर्टेंट रिसोर्सेज एक दूसरे, एक जगह से दूसरी जगह मोबिलाइज, जैसे कि ड्रॉट्स ना आ जाएं कहीं, तो Immediately crops, cereals, food grains move हो सके।
Yes. Yes.
तो आज़ादी के बाद आपने ड्रॉट्स, अब आपने ड्रॉट्स सुने लेकिन फैमिन नहीं सुना ना, अकाल तो नहीं सुने ना, क्योंकि सूखा पड़ता है लेकिन फसल पहुंच जाती, तो कोई भूखा तो नहीं मरता। आ, लेकिन आज़ादी के पहले क्या सुनते रहते थे, फैमिन, सूखा पड़ा नहीं तो लोग मर गए।
Famine. Yes, sir.
लेकिन अब क्या होता है, सूखा पड़ गया कोई बात नहीं, पंजाब से अनाज जाएगा।
Yes.
अब तो ज़रूरत भी नहीं रहती, अब तो एफ सी आई के गोदाम ही इतने मेंटेन रखते हैं कि वो अनाज चला ही जाता रहता है। <coughs> अब तो और आगे आप ऑनलाइन सामान मंगा लीजिए, कोई दिक्कत ही नहीं। मैसूरू का फे, फे, मस्त घी आप यहाँ घर जलंधर मंगाइए ऑनलाइन, गाय का देसी घी, Okay.
Yes.
तो ये ऐसे तरह से इंटीग्रेटेड मार्केट है। तो प्लानिंग कमीशन के फंक्शन ही डिफरेंट थे। फाइनेंस कमीशन का फंक्शन, उसने कहा ये बिल्कुल रीजनेबल है, ये बिल्कुल रैशनल है।
Yes.
घटियापंथी फिर वहीं पर आ गई जिसकी बात सरकारिया कमीशन ने नहीं सपोर्ट। आप यहाँ पर कहेंगे कि सरकारिया कमीशन ने प्लानिंग कमीशन और फाइनेंस कमीशन के बीच में वो जो एक घटिया सिस्टम इस्टेब्लिश किया, केंद्र सरकार ने शक्तियां अपने हाथ में ग्रहण करने का सरकारिया कमीशन ने उसे सपोर्ट किया है, नेवर। सरकारिया कमीशन ने वो नहीं, उसने कहा कि the present division of functions between the finance commission and the Planning commission is reasonable and should continue. लेकिन ये किसने कहा आप, आप किस केंद्र को कि आप अब ज़्यादा ज़्यादा ग्रांट्स जो हैं वो 282 आर्टिकल के तहत प्लानिंग कमीशन के वाया डिस्क्रिशनरी ग्रांट्स दीजिए। और ये किसने कहा कि फिर उंगलियों पर नचाएँ राज्यों को और फाइनेंस कमीशन वाली ग्रांट्स जो हैं वो घटाते रहे, सीमित करते रहे, निचोड़ते रहे उसको। ये तो किसी ने नहीं कहा। तो जब आप फिर वही बात कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी की कमी है, फिर से जब केंद्र सरकार गिवन प्रोविजंस को मिसयूज़ करना चाहेगी तभी समस्या आएगी, अदरवाइज जो विभाजन है काम का वो बहुत अच्छा है दोनों के बीच, दोनों के जो कल्पना भी की गई थी वो अच्छी की गई थी, दोनों जरूरी थे देश के लिए। Okay, steps should be taken to uniformly implement the three language formula in its true spirit. True spirit में थ्री लैंग्वेज फार्मूला लागू किया जाए। तो पहले तो ये कोशिश ना की जाए कि भाई हिंदी को थोपा ही जाना है, इससे फिर क्या पैदा होंगे, केओस, कांड ही पैदा होंगे पूरे देश भर में, पहली बात।
Yes sir.
दूसरी बात, ये प्रूव करने की कोशिश ना की जाए कि जो इंग्लिश बोल रहे हैं वो सुपीरियर क्लास है। इंग्लिश की एक यूटिलिटी जरूर हो सकती है पर सुपीरियरिटी नहीं। Utility for the purpose of modern science and technology, utility for the purpose of the larger connectivity of the nation, because in every region there is a common language जो आप अंडरस्टैंड कर सकते हैं। और regional languages are very very important for the purpose of continuity of the cultural and distinct regional identities. So cultural identities, traditions, custom, manner, uh, your unique religious, linguistic और different identities are very much related to your language. Language में आपकी लिटरेचर कंजर्व हो रखी है, लैंग्वेज में आपका फोक है। जैसे पंजाबी कोई आदमी, मैं आपको उदाहरण दूं, शादी कर रहा है और उसी पैलेस में सपोज कीजिए कि शादी एक और हो रही है बिहार की किसी आदमी की, मैं आपको गारंटी करता हूँ विद इन अ मिनट उन्हें डिस्टिंग्विश कर देंगे। वाई? क्योंकि दोनों के गीत अलग हैं, दोनों के संगीत अलग होंगे, दोनों के, जैसे पंजाब में लड़के की शादियाँ हो रही हैं तो देखिए घोड़ियाँ गाई जाएंगी, लड़की की शादी हो रही तो सुहाग गाए जाएंगे।
Yes sir.
ये घोड़ियाँ, सुहाग, ये सिठनियाँ, ये कल्चर, ये तो देखिए local language, your regional language is very important, मतलब Punjabi is very important for that. इससे आपकी आइडेंटिटी जुड़ी है।
Yes sir.
When you want to learn Shri Guru Granth Sahib, you need to understand the Punjabi language, that too in a Gurmukhi script.
Yes sir.
आप जितना मर्जी उसे रोमन स्क्रिप्ट में लिख लें, आप जितना मर्जी उसे देवनागरी स्क्रिप्ट में लिख लें, लैंग्वेज चाहे पंजाबी भी होगी, आप उसका जो ट्रू एसेंस है वो पकड़ नहीं पाएंगे। और जब वो एसेंस ही नहीं पकड़ा, सेंस किधर से पकड़ लिया? तो देखिए स्क्रिप्ट ज़रूरी होती है। मैंने उस दिन ही कुछ शब्द क्लास में बोल के बताए थे, बनना, ये कितनी बड़ी बात है, स्क्रिप्ट इसके लिए ज़रूरी है। अब मैं आपसे उदाहरण के तौर पे कहता हूँ, पंजाबी में शब्द है बनना, इसे रोमन स्क्रिप्ट में लिख के बताएं तो मैं मान जाऊंगा। रोमन स्क्रिप्ट में आप इसे लिखेंगे डबल एन ए, ये हो गया बनना। या इसका एक ही ऑप्शन है कि आप इसे हाइफन डाल के लिखेंगे, ये भी नहीं पड़ा, ये हो गया बनना। पर यह पंजाबी ही है, अब उसकी स्क्रिप्ट है जहां पे ये लिखा जाएगा बनना।
क्योंकि हिंदी यानी कि देवनागरी स्क्रिप्ट में भी ये बनना हो जाएगा, बनना नहीं होगा।
Yes sir. Yes sir.
तो किसी भी डिस्टिंक्ट कल्चर कस्टम मैनर को फुली कंजर्व, प्रिजर्व और एनरिच करने के लिए उनकी लैंग्वेज के साथ साथ उनकी स्क्रिप्ट भी बहुत अनिवार्य होती है। कुछ प्रोपागंडा चलते हैं, जैसे कि खास कुछ बार ये प्रोपागंडा चलते हैं अपनी लैंग्वेज को प्रमोट करने के लिए लार्जर मासेस में, और कुछ बार ये प्रोपागंडा चलते हैं अपनी स्क्रिप्ट को प्रमोट करने के लिए अदर लैंग्वेजेस तक। जैसे आपने कुछ उदाहरण लिखे होंगे, कुछ लोग भाषा पंजाबी का इस्तेमाल करते हैं लेकिन लिखा देवनागरी स्क्रिप्ट में होता है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हिंदी भाषा पढ़ने, हिंदी स्क्रिप्ट पढ़ने वाले लोग भी पंजाबी बोले और हमारी बात समझे। कुछ बार आप देखेंगे क्या होता है, लिखा जाता है गुरमुखी स्क्रिप्ट में, होती बात हिंदी की है, भाषा हिंदी होती है। इस तरह से ये लंबे समय से एजेंडे रहे हैं बहुत से ग्रुप्स के। लेकिन ये तो जान लें कि किसी भी बोली को भाषा का रूप इख्तियार करते हुए कई समय बीतता है और ये बहुत ऑर्गेनिकली डेवलप उस खास रीजन में होती हैं जहाँ पर खास एग्रोक्लाइमेटिक जोन होते हैं, उनके खास रिलेशंस बनते हैं, वहाँ से ये वर्ड्स जन्म लेते हैं, क्योंकि इनको बोलने की प्रैक्टिस ही वहाँ से जन्म लेती है। ये लहजे होते हैं, ये नुक्ते होते हैं, ये ज़रूरी होते हैं, इतना आसान नहीं होता। वो समय दर समय इवॉल्व होता है, हज़ार दो हज़ार साल लग जाते हैं इस बात को, फिर वो कल्चर डेवलप होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप इसको इग्नोर, आप कहें कि रीजनल लैंग्वेज का रोल क्या है, रीजनल लैंग्वेज के जाते ही आपकी आइडेंटिटी चली जाएगी। ये मैं आपको क्लियर कर दूँ। You can not enjoy, you can not celebrate, you can not enrich your unique identity by compromising your script and your language. It is very very important. But मेरी बात ध्यान से सुन लें, किसी चीज़ का कंजर्वेशन, प्रिजर्वेंट और इनरिचमेंट किसी भी तरह से किसी दूसरी चीज़ों को सीखने, ग्रहण करने या समझने से खुद को वंचित रखना नहीं होता।
Yes sir.
The enrichment of your culture, custom, manner is not the basis of the deprivement, deprivement of yourself to learn from other religion, custom, culture, manner or the other languages.
Yes sir.
आपको लिंग्विस्ट होना चाहिए, आपको कई भाषाएं सीखनी चाहिए, क्योंकि जहां आप आप मुझे, अब आप, आप चलो मेरी बात सुनो, एक बहुत खूबसूरत उदाहरण देता हूँ। आपने अपनी भाषा पंजाबी से, आपने अपनी भाषा उड़िया से, आपने अपनी भाषा गुजराती से, अपनी स्क्रिप्ट का इस्तेमाल करके अपना बहुत खूबसूरत कल्चर, कस्टम, मैनर सीखा, और मुझे वादा करो कि आपने अपना हिंदी सीखी ना इंग्लिश सीखी ना कोई और भाषा सीखी। Now tell me, किसी भी और पर्सन को आप अपने रिच कल्चर, कस्टम, मैनर के बारे में कैसे बताओगे?
Yes sir.
बताओ। How will you speak to the Biharis? How will you speak to the Hindi speaking areas of the India? How will you speak to the English speaking area of the Northeastern? How will you speak to the larger world? Then how can you say that your culture will ultimately grow for the entire period of the life? It will diminish, it will end. क्योंकि जितना ज़्यादा आप अपने कल्चर की बाउंड्रीज को नैरो करते हैं वो एंड हो जाता है। जब लोगों के बीच में वो जाता है, लोग आपके कस्टम कल्चर मैनर को समझते हैं, उसको चेरिश करते हैं, तो वो ग्रो करता है। आज आप देख पा रहे हैं ये सब हो रहा है। आज मुझे बताएं कौन से धर्म की सीमाएं रोक रही हैं आपको क्रिसमस मनाने से? वो आप तक आया तभी ये हो पाया। लेकिन ऐसे बहुत से लोकल फेस्टिवल्स हैं यूरोपियन कंट्रीज़ के जो उनकी यूनिक लैंग्वेज, लैटिन लैंग्वेजेस, जिन जिसके भी वो बाहर नहीं आ पाए कभी, वो निकल वो निकले ही नहीं कभी, उन क्षेत्रों से बाहर ही नहीं गए वो प्रोग्राम्स। आई बात समझ में? ऐसे बहुत से फेस्टिवल्स कुछ और रिलीजन्स के भी हैं जिन रिलीजन्स ने अपने आप को लैंग्वेज के बैरियर में एक क्षेत्र तक ही बांधे रखा, अपने होमलैंड्स तक, और आज देखें उनके फेस्टिवल से रिलेटेड आपको बहुत मिनिमम नॉलेज है, लेकिन ईस्टर और क्रिसमस से रिलेटेड नॉलेज आज आपके पास एम्पल है। इसी तरह से आप देखें होली, दिवाली, इसी तरह से अगर आप देखें तो बहुत से ऐसे सिख फेस्टिवल्स हैं, सिख सेरेमनीज़ हैं, बहुत से ऐसे हिंदू फेस्टिवल और सेरेमनीज़ हैं, क्रिश्चियन फेस्टिवल्स और सेरेमनीज़ हैं, Buddha ceremonies are very much rampant. तो उनसे बहुत ज़्यादा लोगों को जानकारी, तो आपको वो सीखना अनिवार्य है। तो आप अपने कल्चर कस्टम मैनर को लोगों तक ले जा सकते हैं, तब आप उसको ग्रो कराते हैं, तब आप लोगों से खुद को एक्सेप्ट कराते हैं। लेकिन इसको ये किसने कहा कि क्रूसेड करना है? ये भी नहीं है कि अब थोपना है लोगों पे, उनको जबरन अपना कल्चर कस्टम मैनर मनवाना है, अपनी एनरिचमेंट उन पर थोपनी है। जब आप किसी तक अपनी बात ले जाते हैं उसकी एक शर्त होती है कि आप उसकी भी सुनेंगे। इसको अपन क्या कहते हैं? फ्यूजन ऑफ द कल्चर्स. और एट द एंड हम ग्रो इसी तरह से करते हैं। किसी भी एक कल्चर को किसी दूसरे रीजन में सर्वाइव करने के लिए क्या चाहिए मुझे बताओ? किसी भी एक कल्चर को किसी दूसरे रीजन में सर्वाइव करने के लिए क्या चाहिए? जैसे ज़मीन पे खड़े एरोप्लेन को आसमान में सर्वाइव करने के लिए एक अल्टीमेट लेवल ऑफ प्रेशर चाहिए अपने कैबिन के अंदर, ज़मीन पर तो नहीं चाहिए था, लेकिन फिर भी आप उस प्लेन के अंदर एक एक अरेंजमेंट ऑफ प्रेशर करते हैं ताकि आसमान में प्रेशर नहीं है। इसी तरह से किसी भी एक कल्चर को दूसरी जगह पर जाकर के सर्वाइव करने के लिए एक एलिमेंट ऑफ अनदर कल्चर भी चाहिए ताकि।